हालो दोस्त 2018 एक जूग था जिसमें टेक्निशियन का कटफ 30 35 45 50 तक हो गया था आई टी आई के लिए तो आई टी आई टेक्निशियन का कटफ इस बार हाई जाएगा क्या सेलेक्शन की उम्मीद रखे या एल्पी एंटी पिसी लेबल वन की तियारी रखे तो दगी एल्पी बेटर है लेबल वन भी कुछ हद तक बेटर है लेकिन स्लेबस के उपार से देखेंगे तो 16 अक्टूबर तक जिनकी एज क्वेशनल क्वालिफिकेशन आई टी आई क्या है वो कंडिडेट के लिए फूसकभरी आ गई है और जो कंडिडेट और डेडी अपलाई के रखे थ उनकी जितनी बेकेंसी बड़ी उससे जादा दर्द दे गया है तो कुछ लोग कहेंगी कि दर्द कैसे तो इस वीडियो में अपलाई करते हैं और समझते हैं कि फॉर्म अपलाई हो रहा है उनका भी जिनका क्वालिफिकेशन 16 अक्टूबर के बाद था लेकिन यह हम नहीं क रहे हैं जैसा कि आपने 27 तारीक को कोरिजेंडम देखा था उसमें लिखा था कि सारा दो अबलिक 24 का पैरामीटर लागू होगा लेकिन उसके बाद एपे की विलाके कोरिजेंडम के रूप में डाल दिया और उस कोरिजेंडम से आप समझ सकते हैं कि आपको अफिसियल अला सही सही चीजियों को डिसकस करना आपके साथ हमारा काम है बाती हम ज़्यादा चीजियों पर विश्वास नहीं करते कि कंडिडेट को परसान करें या पेपर कटिक दिखाके इधर उदर घूंके रहें तो यहां पर आगर एक मिनट लेट साइट बहुत सुलो चल दा है जो 27 तारीके सुधी पत्र या प्रसिस रंक्या तू उसका महत्पूर्ण सुचना का फ्रिक्वेंटली आश्ट कोस्चन है तो एक दर मारा अर्वी ने सही निशाने पर आपको दिया है जबाब कोई घबराने की जरूरत नहीं है जो सबसे ज़्यादा लोगों को हीट कर रह ज़्याद ओ था सवाल नंबर आपका आप्ड क्या था कृषियल डेस्ट अप एज केश्चनल क्वालिपिकेशन कान भी चंडिडेट रिजल अग्स पैक्टेडर इस सोल अक्टूबर तेहां बोड दिया कंडिडेट पुराना या नया मस्ट भी प्रसेस एज केश्चनल क्वालिपिकेशन एड टेक्निकल क्वालिपिकेशन ऑन विफोर क्लोजिंग डेट अफ दी विंडो पिरियेट फोर सब्मेशन ऑफ दी अप्लिकेशन सोला दस चौबिस हमारा नुवान यहां फेल है क्योंकि हमने ओल्ड का पड़ा था ओल्ड का ही नोटीस लिखा हुआ था क कि वोल्ड डेट है वही रहेगा कि बाल अपलाई कर सकता है जो लोग नहीं कर सकते हैं तो रेलवे ने कुछ लोगों के लिए बहुत अच्छा काम किया है इसके लिए अप्रेस्टेशन होना चाहिए ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है कि नोटिपिकेशन के बाद विंडो तो लेकिन डेट नहीं बढ़ा था इस बार बढ़ा तो इसका प्रणाम क्या होगा जो कंदिट अपनाई कर लेगैं वेटिंग कंडिट नोट एलिजबल है जिनका रिजल्ट 16 तक नहीं उनको ने पड़न किया है लेकिन 16 तक जिनके पास रिजल्ट है वह आराम से अप्लाई कर सकते हैं तुछुन दोचीज होगा इसको तीन तरीके से बाकी और सब वही है जिए आप जान रहे ते वही है जो नोटिसमें पढ़े हैं यह की चीदिदना है बाकी अब पढ़ लिया है बागी आपको कोई इंशन नहीं होने वाला है यानि आपका कुरूशियल डेट अप ओवी सी इसी बगेरा के लिए भी सब वही डेट रा गया यारी जो डेट हो गया मोडिफाई हो गया सब कुछ के लिए पीडेवलूडी बगेरा का वो सब आपका वही चल ग जी इससे एक डिस्कस निकलना है आपका कि जो ओल्ड कंडिडेस हैं उनको अभी दिमाग की बत्ती जलाने पड़ेगी पढ़ाई में मेहनत करना पड़ेगा वो सोच रहते कंपेटिशन हाड है अब हाड नहीं सूपर हाड हो गया कटप बढ़ेगा ही एकदम बिल्कुल करेंगे यानि इसका 50% भी बढ़ गये तो हमें लग रहा है कि दो लाग तक आपको कंडिडेट अप्लिकेशन बढ़ गया दो तीन लाग तो आपका कंपेटिशन लेबल ठीक ठाक होगा अगर फ्रेस कंडिडेट है अच्छे कंडिडेट है हलागी संख्या कितनी बढ़ेग करेंगे तक सब भर सकता है कोई भी कोई केंफ्यूजन नहीं है बस लेबल वन में कोई मोडिफाई नहीं होगा बस तीसरा आपका यह से डेट से क्या मिल रहा है डेट आपको सोला दस क्रूसियल हो गया है हर चीज के लिए तो यह समझे यह आरार भी क्या आप दो अजार प से पास वह यह बन गया और बाकी आपका सेलेक्शन का निजाइद करने का जुत माप डंट है तो आगे बढ़ जाएगी कट अप बढ़ जाएगा लेकिन सेलेक्शन तो होगा ही न जो वैकेंसी आपके 14,200 कुछ है वो किसी रख किसी कंडिडियोट को मिलेगा और एक ही सीब है यह भी पता है तो कंपेटिशन लेबल तो ठीक ठाक हो गया पहले करीब 30,000,000 कुछ बता रहे ते करने जेट 25,000,000 कहीं आता था कुछ अलग अलग खबर निज में आ रहा था लेकिन अब यह बढ़ के बहुत अच्छा खासा संक्या बढ़ जाएगा क्योंकि अभी एक ब कंपेटिशन होने वाला है तगड़ा और इस कंपेटिशन में वही निकलेगा जो आपने सेलेक्शन की उमीद नहीं पढ़ाई को पिर्प्रेशन हाई लेबल पर ले जाएंगे थैंक्यू देनेवा